Hello guys, I am Pradeep from WsCube Tech. आज हम Python की सीरीज में देखेंगे कि हम Python के लिए बेस्ट एडिटर और आईडीई कैसे इंस्टॉल करेंगे, वो भी Windows के सिस्टम में। देखिए आईडीई इसमें क्या होता है, ऑलरेडी होता है, आप उसको क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, वो Python का डिफॉल्ट आईडीई होता है। देखिए उसमें क्या प्रोसेस होता है मैं आपको क्लियर करा देता हूँ। देखिए यहाँ पे PyCharm जो हम इंस्टॉल करेंगे उसके अंदर आप कोड भी कर पाएंगे और वहां पे आप उसको रन भी कर पाएंगे। आईडीई का मतलब ये होता है। अब देखिए, अब अगर मैं एडिटर केवल बात करूं, एडिटर वो होते हैं जिसपे आप कोड करते हो और रन करने के लिए आप कहां पे जाओगे, कमांड पे। मगर ये जो PyCharm है यहाँ पे आप कोड भी कर सकते हो और रन भी कर सकते हो फाइल को। ये दोनों प्रोसेस आपको क्या करेगा, इंप्लीमेंट करके देगा। मगर उसके लिए Python ऑलरेडी आपके सिस्टम में क्या होना चाहिए, इंस्टॉल होना चाहिए। अगर Python आपके सिस्टम में इंस्टॉल नहीं है तो ये आईडीई काम नहीं करेगा। आईडीई तभी काम करेगा जब आप डिफॉल्ट पहले Python को क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे, देन आप इस पर क्या कर सकते हैं, काम कर सकते हैं। तो मैं दोनों प्रोसेस क्या करूंगा, इंप्लीमेंट करके दिखाऊंगा कि आप download कैसे करेंगे, download करने के बाद इंस्टॉल कैसे करेंगे और एक सिंपल सा प्रोग्राम बना के आप रन कैसे करेंगे PyCharm के थ्रू। तो PyCharm एक एडिटर है, ऐसे और भी एडिटर Python के लिए आते हैं। अब देखिए मैं आपको बता देता हूँ, एटम होता है, विजुअल कोड स्टूडियो होता है, वैसे बहुत सारे एडिटर होते हैं, मगर PyCharm क्या है, बेस्ट है Python के लिए। आप ऐसा नहीं है कि उन पे काम नहीं कर सकते, आप उन पे भी काम कर सकते हो, मगर PyCharm जो बना हुआ है मोस्टली वो Python के कोड के लिए बना हुआ है। दूसरे प्रोग्राम को भी यहाँ पे क्या कर सकते हैं, रन कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको प्रोसेस को क्या करता हूँ, स्टार्ट करता हूँ, इसको download करके दिखाऊंगा, इसका इंस्टॉलेशन प्रोसेस बताऊंगा, जिससे चीजें क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए हमें गूगल पे जाना है, गूगल पे जाके क्या करना है, उसको सर्च करना है, PyCharm download लिखना है। जैसे ही PyCharm download लिखेंगे इसकी official साइट खुल जाएगी। यहाँ पे देखिए जेट ब्रेन्स करके, ये क्या है, ये डेवलपर है जिन्होंने इनको क्या किया है, बनाया है। तो आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही क्या होगा कि ये आपको दिखाएगा कि download कहां से करना है। देखिए क्लिक करते ही Download PyCharm आया, यहाँ पे प्रोफेशनल आया, कम्युनिटी आया और ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए देखिए विंडोज, मैक, लाइनक्स। तो अपने को क्या करना है, community वर्जन को क्या करना है, download करना है, क्योंकि community वर्जन Python के लिए क्या है, फ्री है। आप उसको download करके क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। देखिए प्रोफेशनल वर्जन में होगा क्या कि मैं इसको भी download करके काम कर सकता हूं और यहाँ पे देखिए आप H T M L, J S, S Q L इन सब पे भी काम कर सकते हैं, वेब Python पे भी काम कर सकते हैं। अगर आपको प्योर Python पे ही काम करना है तो आप community वर्जन कर सकते हैं। प्रोफेशनल वर्जन में एक प्रॉब्लम है कि ये वन मंथ के लिए फ्री है, उसके बाद ये आपसे एक्टिवेशन की मांगने लगेगा। community आपके लिए सही है, आप इस पे भी पूरा का पूरा Python का कोड क्या कर सकते हैं, रन कर सकते हैं, कोड कर सकते हैं और इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो मैं community वर्जन को यहाँ से क्या करूंगा, download करूंगा। क्लिक करते ही इसका download प्रोसेस क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। अब देखिए download प्रोसेस क्या हो चुका है, स्टार्ट हो चुका है। देखिए डाउनलोडिंग प्रोसेस स्टार्ट होने के बाद कंप्लीट भी हो चुका। अब हम इंस्टॉलेशन का प्रोसेस क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। इसको देख लेते हैं कहाँ है ये, सो इन फोल्डर में जाते हैं।
देखिए ये पड़ा हुआ है, मैं इसको क्या करता हूँ एक बार डेस्कटॉप पे ले आता हूँ। आप वहां से भी क्या कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए डेस्कटॉप पे लाके मैंने इसको रख दिया। अब मैं इंस्टॉलेशन प्रोसेस क्या करता हूँ, स्टार्ट करता हूँ। अभी पहला प्रोसेस ये हुआ है कि आपने इसको केवल download किया है। अब दूसरा प्रोसेस है कि हम इसको क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे आ, क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही एक इंटरफेस खुलेगा आपके सामने। देखिए इंटरफेस में आपको यस कर देना है। फिर ये देखिए ये आपकी स्क्रीन आ जाएगी। आपको यहाँ पे क्या करना है, देखिए welcome to PyCharm community editor setup. आप यहाँ से इसको क्या करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करते ही देखिए यहाँ पे स्पेस रिक्वायरमेंट बता रहा है कि इतनी रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, मतलब 700 एमबी के आसपास आपके पास होना चाहिए और स्पेस अवेलेबल इतना है। अभी वो बता रहा है कि आपका स्पेस इतना अवेलेबल है और आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, इसको नेक्स्ट कर सकते हैं। सिक्सटी फोर बिट लॉन्चर आप कर दीजिए, add open folder as project, इसको आपको चेक करना है और यहाँ से आप इस पे क्या कर देंगे, नेक्स्ट कर देंगे और इसको आप यहाँ से क्या कर देंगे, इंस्टॉल कर देंगे। देखिए इंस्टॉलेशन प्रोसेस में थोड़ा टाइम लगेगा। इंस्टॉलेशन होने के बाद हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, प्रोग्राम बना सकते हैं। प्रोग्राम बनाने के बाद हम इसको क्या कर सकते हैं, रन भी कर सकते हैं। देखिए इंस्टॉलेशन प्रोसेस क्या हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पे देखिए रन PyCharm कम्युनिटी एडिशन, तो आप इसको यहाँ से क्या कर लेंगे, चेक कर लेंगे। चेक करते ही और यहाँ पे आप फिनिश करेंगे तो आपके पास एक इंटरफेस क्या होगा, खुलेगा। देखिए यहाँ पे नीचे ब्लिंक कर रहा है, आप यहाँ पे क्लिक करिए। क्लिक करते ही ये इंटरफेस खुलेगा। आप यहाँ पे डू नॉट इंपोर्ट सेटिंग पे क्या करेंगे, ओके करेंगे। PyCharm का आपका एडिटर का क्या होगा, इंटरफेस खुल जाएगा। देखिए यहाँ पे दो इंटरफेस है, एक ब्लैक टाइप का और एक लाइट टाइप का। तो मैं यहाँ से लाइट क्या कर रहा हूँ, चूज कर रहा हूँ और नेक्स्ट फीचर प्लगइन पे जाता हूँ यहाँ से। अब देखिए यहाँ पे अगर आपको कोई फीचर प्लगइन करना है तो ठीक है, तो इनमें से तो अभी भी अभी आपको कोई भी जरूरत नहीं है। आप स्टार्ट यूजिंग PyCharm यहाँ पे क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। देखिए क्लिक करने के बाद एक इंटरफेस आएगा, ये पूछेगा क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट, तो आप यहाँ पे क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट करिए। न्यू प्रोजेक्ट आपको क्रिएट करना है, जहां पे भी क्रिएट करना है। देखिए सी ड्राइव, आप ड्राइव चेंज करके क्या कर सकते हैं, फोल्डर बना सकते हैं। फोल्डर बनाने का ये ऑप्शन क्या कर रहा है, आपको दे रहा है। और इसने देखिए ऑलरेडी क्या कर लिया, लोकेट कर लिया कि आपका Python की EXE कहाँ पे पड़ी हुई है, यहाँ पे है सी ड्राइव में। हमने जो डायरेक्ट Python को बाहर इंस्टॉल किया था, देखिए इसने इसलिए लोकेट किया, ये मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि ये रन भी करता है। तो रन करने के लिए इसको पहले से क्या करना पड़ेगा, इंटरप्रेटर को यहाँ पे कॉल करना पड़ेगा। अब देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक फोल्डर बना देता हूँ PyCharm नाम से या पी प्रोग्राम नाम से, और यहां से मैं इसको ये क्या कर देता हूँ, क्रिएट कर देता हूँ। क्रिएट करने के बाद ये आपके पास ऑप्शन आएगा और आप यहाँ से इसको क्या कर देंगे, क्लोज कर देंगे। देखिए क्लोज करने के बाद ये फोल्डर है, आप इस पर क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करके यहाँ पे न्यू पे जाके Python की एक फाइल बना देंगे, Python फाइल। चेक करने के लिए मैं यहाँ पे बना रहा हूँ डेमो डॉट पी वाई। देखिए पी वाई इसका क्या है, एक्सटेंशन है, ये मैं पूरा आपको समझाऊंगा जब मैं फाइल को बनाऊंगा एक बार, और आगे का प्रोसेस में पूरा मैं क्लियर कराऊंगा कि Python की फाइल को आप बना के डायरेक्ट कमांड पे भी कैसे रन करेंगे वो मैं पूरा बताऊंगा। पर Python की जब भी हम फाइल बनाते हैं तो डॉट पी वाई से क्या करते हैं, उसको सेव करते हैं। आ, सेव करने के बाद आप यहाँ पे एक सिंपल सा प्रोग्राम लिख दीजिए, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया प्रिंट में, मैंने यहाँ पे लिख दिया वेलकम टू WsCube.
अब देखिए यहाँ पे इंडेक्सिंग हो रही है, ये पूरा कंप्लीट होने दीजिए, फिर मैं इस फाइल को क्या करता हूँ, रन करता हूँ एक बार। देखिए अब देखिए ये हो गया। अब इसको रन कैसे करेंगे, क्योंकि ये तो हमने कोड लिख दिया, तो ये कोड लिखने का मतलब एडिटर का काम तो हो गया। अब इंटरप्रेटर इसको रन कैसे करेगा, आप इसको रन कैसे करेंगे, ये मैं पूरा प्रोसेस बताता हूँ। देखिए यहाँ पे रन पे जाएंगे और डिबग कर दीजिए। यहाँ से देखिए ये डेमो को ही डिबग करना है और डिबग करते ही देखिए यहाँ पे वेलकम टू डब्ल्यू एस आपके सामने क्या हो रहा है, प्रिंट हो रहा है। तो ये आपका क्या है, आउटपुट है। अब देखिए अब आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे रन पे क्लिक करिए, रन पे क्लिक करके रन डेमो, और रन डेमो भी करेंगे तो आपको ये आंसर दिखाएगा welcome to WsCube Tech. देखिए डिबग में क्या होता है कि ये आपको बता देता है एरर कहाँ है, और रन करेंगे तो आपको आउटपुट क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। जस्ट एग्जाम्पल के लिए अगर आपने यहाँ पे कोई एरर कर दी, जैसे जस्ट एग्जाम्पल एरर कर दिया और मैं फिर इसको रन करता हूँ यहाँ पे, तो रन करते ही वो आपको एरर भी बताएगा कि ये आपने क्या किया, एक सिंटेक्स एरर की है। ये मैं पूरा आपको क्या करूंगा, समझाऊंगा। अभी मैं बस ये बता रहा था कि आप PyCharm को इंस्टॉल कैसे करेंगे, इंस्टॉल करने के बाद आप फोल्डर कैसे बनाएंगे, फोल्डर बनाने के बाद आप यहाँ पे फाइल कैसे सेट करेंगे, फाइल सेट करने के बाद आप जब प्रोग्राम बनाते हैं तो उसको रन कैसे करेंगे। तो रन करने के लिए आप यहाँ पे रन पे जाके क्या कर सकते हैं, डिबग कर सकते हैं या रन कर सकते हैं। तो आपके फाइल का आउटपुट आपको क्या हो जाएगा, दिख जाएगा। तो ये पूरा प्रोसेस मैंने अभी आपको क्या कर दिया, क्लियर करा दिया कि PyCharm क्या है, एक एडिटर है जो Python के लिए है, जिसमें बेनिफिट क्या है पहले देखिए। देखिए बेनिफिट ये है कि अगर आप PyCharm को यूज करते हैं तो वो आपको कुछ सजेशन देने लगेगा, कुछ Python के आप फंक्शंस को यूज करेंगे तो वो आपको सजे, सजेशन में देने लग जाएगा कि ये फंक्शन क्या है, Python का है। आप उसको फिर क्लिक करेंगे तो वो एंटर देते ही वहां पे आ भी जाएगा आपके पास। देखिए जैसे Python का प्रोग्राम आप क्या कर सकते हैं, नोटपैड पे भी बना सकते हैं, ऐसा नहीं है कि PyCharm जरूरी है। और आप रन किस पे कर सकते हैं, कमांड पे भी कर सकते हैं। ये भी हम पूरा प्रोसेस क्या करेंगे देखेंगे। अभी मैंने आपको बताया कि PyCharm को आप download करके सेटअप कैसे करेंगे विंडोज सिस्टम पे। Thank you so much guys.